Hello everyone, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा गुजरात बोर्ड का hindi जो कि क्लास इलेवेंथ का है, इसके भाग पूरक वाचन के chapter one good good my son इसे हम पढ़ने वाले हैं, जिसे लिखा है ravindra adharia जी ने। ये इसका पार्ट वन है। इसमें हम देखेंगे कि कैसे एक रोबोट के द्वारा कार्य किया जाता है और किस प्रकार से उसे सीख दी जाती है। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। गुड गुड माय सन, जिसे लिखा है ravindra adharia जी ने, जिनका जन्म सन 1945 ईस्वी में हुआ था। डॉक्टर ravindra adharia का जन्म भावनगर गुजरात में हुआ था। शिक्षा दीक्षा भावनगर, लोक भारती सणोसरा एवं वल्लभ व विद्यानगर में हुई। विद्यानगर में हुई, यहाँ पे रॉन्ग लिखा है। भावनगर में शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय में आप सेवारत रहे। आपने उच्च शिक्षा से संबंधित कई लेखन कार्य किए। वर्तन विश्लेषण, विश्लेषण गलत लिखा है, शिशु संदर्भ, बाल कथा संग्रह, प्रश्न कथाएं, विज्ञान कथा संग्रह, रोमांचक विज्ञान कथाओं जैसी पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं। ravindra adharia जी अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किए गए हैं। तो यहाँ हमने पढ़ा कि जो ravindra adharia जी हैं, इनका जन्म भावनगर के गुजरात राज्य में हुआ था। इनकी जो शिक्षा दीक्षा है, शिक्षा है ये भी इन्होंने भावनगर से ही प्राप्त की। लोक भारती सनोसरा एवं वल्लभ विद्यानगर में हुई इनकी जो शिक्षा है, यहाँ इसकी बात हो रही है। भावनगर में शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालय में आप सेवारत रहे, यानी कि यहाँ पे इन्होंने कार्य किया। आपने उच्च शिक्षा से संबंधित कई लेखन कार्य किए हैं। उसमें से कौन-कौन से प्रमुख है? वर्तन विश्लेषण, शिशु संदर्भ, बाल कथा संग्रह, प्रश्न कथाएं, विज्ञान कथा संग्रह, रोमांचक विज्ञान कथाओं जैसी पुस्तकें प्रकाशित हुई हैं। ravindra adharia जी अनेक पुरस्कारों से सम्मानित किए गए हैं। उसमें से इसमें एक भी नाम नहीं दिया गया है, लेकिन इन्हें बहुत सारे पुरस्कार मिले हैं। अब ये जो चैप्टर है गुड गुड माय सन, एक विज्ञान कथा है, विज्ञान से रिलेटेड है।
प्रोफेसर रमन के द्वारा आविष्कृत, जो उन्होंने आविष्कार किया है एक रोबोट के जीवन व्यवहारों के कार्यों का अद्भुत वर्णन किया गया है कि कैसे वो जीवन में बिहेव करता है। वर्तमान समय में रोबोट के लाभ और सीमाओं का हास्य के साथ वर्णन किया गया है, हास्य, जिससे आपको हंसी भी आएगी और रोबोट का क्या लाभ है ये भी आपको देखने को मिलेगा। जमुना दास ने दरवाजे पर दस्तक दी। प्रोफेसर रमन ने दरवाज़ा खोला। यहाँ प्रोफेसर होगा तो जमुना दास आए हैं प्रोफेसर रमन के घर पर। प्रोफेसर रमन कहते हैं, आइए आइए जमुना काका, वेलकम, कहिए कैसे आना हुआ। रमन ने खुशी व्यक्त की और सोफा पर जमन काका ने बैठा और जमन काका ने घर का पूरा बैठे बैठे सोफा पर निरीक्षण किया कि कहाँ क्या है, कैसा है। नोट किया कि घर में किसी भी प्रकार की चहल पहल नहीं है, मतलब रमन काका जो है, रमन प्रोफेसर रमन है, वो अकेले ही रहते हैं। उन्होंने पूछा, बेटा रमन, इस प्रकार कब तक अपनी रोटी आप ही सेकता रहेगा, क्या शादी वादी नहीं करोगे? लेकिन मैं कहाँ अपनी रोटी आप सेकता हूँ, ऐसा प्रोफेसर रमन ने कहा। तो जमुना काका ने कहा, मतलब क्या तुमने शादी कर ली? तो जमुना काका का चेहरा विस्मय बोधक चिन्ह बन गया, आश्चर्यचकित हो गया उनको कि जब वो अकेले नहीं है तो क्या तुमने शादी कर ली? तो प्रोफेसर रमन ने कहा, शादी वादी की बात को मारो गोली, बताइए घर पर सब कुछ खैरियत तो है? जमन काका कोई उत्तर दे इसके पहले ही या इसके पूर्व ही रमन लाल ने पुकारा, टे टू टी माय सन। पल भर में ही रोबोट हाय में जो हाथ में चाय की ट्रे लेकर उपस्थित हो गया। अचानक इस प्रकार के रोबोट को सम्मुख देखकर जमुना काका के आश्चर्य की कोई सीमा नहीं रही। रमन तो चुपचाप यह सब कुछ देख रहा था और मन ही मन मुस्कुरा रहा था, क्योंकि वो उन्होंने ही इसकी आविष्कार को क्रिएट किया, इसको किसको, रोबोट को। तो वो ये मन ही मन देखकर मुस्कुरा रहे थे कि जमुना काका किस प्रकार से रोबोट को देख रहे हैं और ये किस प्रकार से चाय लेकर आया है जमुना काका के लिए। जमुना काका की परेशानी को कम करने को इरादे से रमन लाल ने सफाई देते हुए कहा, काका जी यह आपको चाय दे रहा है, ले लीजिए। जमुना काका को तसल्ली हुई, उसने चाय का कप ले लिया तो रोबोट ने कहा, थैंक यू. फिर वह किचन में लौट गया। अब उसने जमुना काका को चाय दी और वो वापस किचन में लौट गया। चाय की चुस्की लेते ही जमुना काका जी के मुंह से निकल गया, वाह चाय तो बड़ी टेस्टी है भाई। ओए रमणा, यह सब क्या है आपने जो देखा? और रमण लाल हंसी नहीं रोक पाए। मतलब ये जमुना काका पूछ रहे हैं कि ये सब क्या है, रोबोट को देखकर। तो रमन लाल है वो अपनी हंसी नहीं रोक पाए और कहे, जमुना काका अपने साथ कई प्रश्नों को लेकर विदा हो गए। वो सिर्फ जो रमन का, जो रमन प्रोफेसर है, प्रोफेसर रमन, उन्होंने इनके बात का कोई भी उत्तर नहीं दिया, बस वे मुस्कुरा दिए और जमुना काका वैसे ही लौट गए वहाँ से अपने साथ कई प्रश्नों को लेकर। मतलब उनके मन में अभी भी बहुत सारे प्रश्न थे कि ये कौन है रोबोट की, कहाँ से आया है, सारी बातें। इधर रोबोट को प्रोत्साहित करने के हेतु प्रोफेसर रमन ने कहा, good good my son, thank you. Robot ने उत्तर दिया। अब वो चाय की ट्रे लेकर आया है, इसके लिए प्रोफेसर रमन उसको शुक्रिया अदा कर रहे हैं, तो गुड गुड माय सन कह रहे हैं, उसकी तारीफ कर रहे हैं, तो रोबोट थैंक यू कहता है। इस प्रकार प्रोफेसर रमन के घर में सभी प्रकार के कार्य सुचारू ढंग से चलने लगा। इसके अतिरिक्त प्रोफेसर रमन ने निजी कार्यों में भी वह उसकी सहायता करता था। किसके? प्रोफेसर रमन के कार्यों में, काम में सहायता करता था रोबोट। घर आए हुए प्रोफेसर रमन के मित्रों को किसी पुस्तक की आवश्यकता होती तो रोबोट ही अलमारी से निकालकर वह पुस्तक ले आता था। अरे प्रयोगशाला में भी वह प्रोफेसर रमन के मद, की मदद करने लगा था। यदि कभी कभार प्रोफेसर रमन बीमार हो जाते तो वह छोटी मोटी दवाइयाँ भी दे देता था। प्रोफेसर रमन अपने इस सर्जन से काफ़ी खुश थे कि इन्होंने काफ़ी अच्छा इन्वेंशन किया है कि हर काम में ये जो रोबोट है ये इनकी मदद करता है। इस खुशी में प्रोफेसर रमन ने इसका नाम रखा था मी हौची हौची। प्रोफेसर रमन उसे जो भी निर्देश देते, जो भी आदेश देते, उसके अनुसार मी हौची हौची तमाम काम सफलतापूर्वक करने लगा था। यद्यपि रोबोट को निर्देश देने के लिए विशिष्ट भाषा का निर्माण किया गया था, मतलब वो नॉर्मल लैंग्वेज नहीं समझता था, उसके लिए भी कोडवर्ड होते थे। मी हौची हौची वही भाषा समझता था, अन्य कोई भाषा नहीं। दरवाज़ा खोलना हो तो डोडी डूम डोडी डूम बोलना पड़ता था। सब्जी काटनी हो तो वोबो वोबो कहना होता था। भोजन के लिए थाली टेबल पे रखवाने के लिए हू शू सिंह हू शू सिंह ये कहना पड़ता था तथा किसी काम को करने से रोकने के लिए गोटू गोटू शब्दों का प्रयोग करना पड़ता था। तो इस प्रकार से ये कोडवर्ड है जिसके द्वारा रोबोट से कार्य करवाए जाते थे। इस प्रकार तमाम प्रकार के जीव न व्यवहारों के लिए भाषा कोड निर्धारित किए गए थे। परिणाम स्वरूप मी हौची हौची प्रोफेसर रमन का दोस्त, प्रोफेसर रमन का साथी था, क्योंकि वो सारी बातें उससे करते थे और वो सारा काम प्रोफेसर रमन का किया करता था। प्रोफेसर रमन का एक तरीके से कहा जाए तो सेवक हो गया था। इसी प्रकार प्रोफेसर रमन का कारोबार खुशी खुशी चल रहा था।
तो इस प्रकार हमने देखा कि ये जो रोबोट है किस प्रकार से प्रोफेसर रमन की कार्यों में सहायता करता था। और जब जमुना काका यहाँ पर आए प्रोफेसर रमन के घर में, तो वो भी रोबोट को देखकर आश्चर्यचकित हो गए कि ये किस प्रकार का रोबोट है। और उस क्वेश्चन को जो उनके मन में उठ रहे थे उसको पूछने के लिए उन्होंने प्रोफेसर रमन से सवाल भी किया, लेकिन प्रोफेसर रमन सिर्फ मुस्कुराकर रह गए और जमुना काका अपने प्रश्नों के साथ विदा हो गए। तो इस प्रकार से हमने देखा कि ये जो चैप्टर है इसका पार्ट वन यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद है आपको ये तीन नाम जमुना काका, रोबोट और प्रोफेसर रमन, इन तीनों की कहानी यहाँ तक की समझ में आई होगी। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना, बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.